नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त रामतित भारती आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूटूब चैनल एकोनोमेक्स बेदरामतित में साथियो आज हम एक किलाश लेकर आए हैं जिसका नाम है मांग में परिवर्तन चेंज इन डिमांड साथियो प्राने पेपर में कई वार यहां से कोश्चन पूछा गया है तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बना दी जाए जो आपके लिए बहुत ही इफेक्पुल सावित हो तो साथियो देखते हैं मांग में परिवर्तन चेंज इन डिमांड साथियो एक व्यक्ति का मांग बक्र इस मानता पर खिचे जाता है कि उसकी मांग को पिरवावित करने वाले गटक इस्तिर रहते हैं उसकी मांग को पिरवावित करने वाला कोई एक गटक भी पर परिवर्तन आता है बास्तव में मांग में परिवर्तन का अध्यान करते समय बस्तु की कीमत को इस्थरमान लिए जाता है यदि उब्भुकता की आय में परिवर्तन रुची में परिवर्तन कारण बस्तु की मांग बदलती है तो इसे मांग में परिवर्तन कहते हैं साथ यह ज इस्तार या संगुचन होगा तो साथियों आगे देखेंगे कि यह कैसे होता है सबसे पहले हम बात करेंगे मांग में विरद्धी या कमी तो साथियों किसी वस्तु की कीमत क्या होती है इस्तिर रहने पर जब उभोकता की आए बढ़ती है साथियों मालो कि आज मार्केट में आलू 10 रुपए किलो है तो आलू 10 रुपए किलो ही रहेगा लेकिन अगर मालो किसी की आए 10,000 रुपए है तो उसकी आए क्योगी 15,000 हो जाएगी कहने के ताथ पर यह है कि कीमत इस्तिर रहेगी और मांग परिवर्धित हो जाएगी तो उस बश्तु के लिए उभोकता की उब्वक्त का मांग बक्र दाइं और सरक जाएगा साथ यह वाला जो बक्र है यह दाइं और सरक जाएगा और जब यह दाइं और सरक जाएगा तो स्वभाविक सी बात है कि ब्यक्ति मांग में ब्रद्धी करेगा क्योंकि जब उपर को जाएगा तो मांग में ब्रद्धी और यह हमारा जो मांग बक्कर था डी डी यह डी वन और डी वन मांग बक्कर में चेंज हो गए यह इस्तिती ए थी और यह इस्तिती बी हो गई तो साथियो आयोप आपकी यह समझ आगे होगा कि मांग में व्रद्धी कैसे होती है आगे बात करेंगे मांग में कमी साथियो जैसे मांग में विर्द्ध हुई थी ठीक उसी के विप्रीद मांग में क्या होती है कमी होती है वहां मांग बक्र जो था वो दाइं और को सरक रहा था और यहां मांग बक्र बाइं और को सरकेगा यानि नीचे को सरकेगा साथियो मैं पहले बता चुक हो कि कीमत जो व वेक्ति की आए कम हुई तो क्या होगा उससे मांग में कमी हो जाइगी, पहले क्योवन तक पहुंच गई थे हम, अब फिर से क्या करेगे, क्योवन क्रेदेगा, माघनो आलू की आप पहले ज्यादा थे लेकिन क्या हुआ हुआ, वेक्ति की आई थी पहले 10 से 15 हुई थी अब 15 से फिर से 10 होगी तो क्या करेगा वेक्ति फिर से उसी जो डिमांड पर आजाएगा जो पहले उसकी मांग थी उसी पर आजाएगा तो क्या होगा साथियो इसको बोलते है मांग में कमी और यह जो बक्र होता है डी से डी से मांग वक्र D1 D1 पर आ जाएगा फिर से यह इस्तिती A थी और यह B हो जाएगी तो सातियो आयोब में समझता हूं कि आप यह समझ चके होंगे आगे हम बात करेंगे सातियो मांग में विस्तार या समकुचन जब वस्तु की मांगी गई मात्रा में परिवर्तन वस्तु की अपनी कीमत में परिवर्तन से होता है सातियों वहां क्या हो रहा था बहां आए चेंज हो रही थी यहां बच्तु की कीमत चेंज हो रही है जबकि आए क्या है आए बही रहेगी आए में कोई चेंज नहीं होगा आए दस जार थी आए दस हजार ही रहेगी लेकिन आलो की कीमत जमालो 10 रुपे थी वो आलो कीमत 12 जाएगी तो सातियों क्या होता है मांग बक्र के साथ साथ यह गति करता है देखो सातियों जब कीमत P थी तो इसकी मांग Q थी और हमारा बक्र A पर हमारा संतलन था मालो कीमत क्या होगी कम हो गई जब किसी भी बस्तु की कीमत कम होती है तो मांग के नियम के अनुसार क्या होता उसके quantity मांग की जो मात्रा होती है वो बढ़ जाती है तो इसका संतलन साथियो कहा बन रहा है बी पॉइंट तो जब बस्तु के कीमत कम हो रही है तो मांग में ब्रद्धी हो रही है और जब बस्तु के कीमत में कमी हो रही है स्वारी बस्तू की कीमत में ब्रद्धी हो रही है तो मांग में कमी हो रही है तो साथियो जैसे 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 कीमत बढ़ेगी जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड क्या होगी कम होगी और जैसे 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 प्राइस गटेगा डिमांड क्या होगी डिमांड बढ़ तो साथियो यह आपके पाद अच्छे समझ आगे होगा तो साथियो आपके आशा करता हूँ कि आपके समझ आगे होगा मिलते हैं अगली क्लास में कॉमेंट्स के मत्रण जरूर बताएं कि क्लास कैसे लगी जैहिंद नमस्कार